के नगर निगम के रिटायर्ड अधिकारी पीके जैन के घर लोकायुक्त पुलिस ने छापा मारा है। लाल घाटी आवास पर लोकायुक्त की टीम पहुंची। इसी के साथ ही लोकायुक्त की टीम स्मार्ट सिटी कार्यालय भी जांच के लिए पहुंची। लोकायुक्त की कार्रवाई में करोड़ों की संपत्ति का खुलासा हुआ है। इतना ही नहीं, भोपाल के अलग अलग इलाकों में दस संपत्ति की भी जानकारी मिली है। कार्रवाई के दौरान लोकायुक्त टीम ने कैश भी जब्त किया। विदेश में निवेश की भी जानकारी मिली है। फिलहाल टीम दस्तावेजों की जांच पड़ताल कर रही है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही पीके जैन कनाडा से लौटे थे। पीके जैन दो हज़ार तेईस में अधीक्षण यंत्री के पद से रिटायर्ड हुए थे।
ये सुपरिटेंडेंट इंजीनियर अभी बी एम सी वर्तमान में संविदा पर स्मार्ट सिटी में है, मिस्टर प्रदीप कुमार जैन। उनके घर पे आय से अधिक संपत्ति की सूचना मिलने पर सर्च किया गया, सत्यापन किया गया था और प्रथम दृष्टया संपत्ति आय से अधिक होने की साक्ष्य मिलने पर सर्च की कार्रवाई की जा रही है, एफ I R दर्ज करने के बाद।
अब तक कुछ नकदी वगैरह बरामद हुई है, कुछ
सर क्या क्या चीज़ें मिली थी जो आय से अधिक संपत्ति के दौरान?
हाँ, अभी संपत्ति के रजिस्ट्रियां हैं, ज़मीन के मकान के रजिस्ट्री के पेपर्स मिले हैं और निवेश के कागजात हैं, बैंकों में एफ डी वगैरह कागजात हैं।
विदेश में भी निवेश की कुछ जानकारी लगी है लोग?
नहीं, विदेश में अभी सभी पेपर्स का डॉक्यूमेंट का अध्ययन नहीं हो पाया है, इतना जल्दी संभव नहीं हो पाता है, तो अगर ऐसी चीज़ें आएंगी तो उसको भी देखेंगे।
बैतूल का जिक्र करेंगे। कबाड़ खाने में बम के खोखे मिले हैं। एक बम जिंदा होने की सूचना भी मिली। पुलिस मौके पर पहुंची। एयरफोर्स को भी सूचना दी गई। बम निरोधक दस्ते को इटारसी से बुलाया गया। एयरफोर्स की टीम भी कुछ देर में पहुंच रही है। लोहापुल खंजनपुर इलाके में यह कबाड़ खाना होना बताया जा रहा है। तो कबाड़ खाने में बम के खोखे मिले हैं। पुलिस ने इलाके को सील कर दिया है। इटारसी से बम निरोधक दस्ता भी बुलाया गया है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, तस्वीरें जो हैं सामने आई हैं। यहाँ से खोखे बम बरामद किए गए हैं और यहाँ पर जो है टीम को भी बुलाया गया है। इटारसी से बम निरोधक दस्ता पहुंचने वाला है कुछ ही देर में। कबाड़ खाना है ये, जहां पर बम और खोखे पाए गए। पुलिस ने इलाके को फिलहाल सील कर दिया है और अब टीम को भी बुला लिया गया है। निरोधक दस्ता, बम निरोधक दस्ता अब पहुंचने वाला है और उसके बाद ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। कबाड़ खाने की तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। बम के खोखे पाए गए। एक बम जिंदा होने की भी सूचना मिली, जिसके बाद बम निरोधक टीम को बुलाया गया है। पहुंचने वाली है टीम, पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है। ग्वालियर का जिक्र करेंगे। दिग्विजय सिंह का बड़ा बयान सामने आया। अपनी पार्टी के कुछ नेताओं पर उन्होंने तंज कसा है। पार्टी के कुछ नेताओं को आस्तीन का सांप बताया। नाग की पूजा करो, आस्तीन के सांपों से सचेत रहो, ये भी कहा है।
आदिवासी दिवस है और नाग पंचमी भी है आज, तो सब लोग नाग की पूजा करो, लेकिन आस्तीन के सांपों से सचेत रहो।
तो आप सुन रहे थे दिग्विजय सिंह को, उन्होंने तंज कसा है। उन्होंने कहा कि आस्तीन के सांपों से सचेत रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कुछ अपने ही पार्टी के नेताओं को उन्होंने घेरा है, तंज कसा है। हालांकि किन नेताओं को घेरा है आ, ये तो वही जाने, पर ऐसे कई सारे नेता हैं शायद उनकी उनसे नहीं बनती, या बगावत वो कर चुके हैं, या बगावत की कगार पर हैं, उन्हीं को लेकर के ऐसा बयान उनके द्वारा दिया गया है। उन्होंने कहा कि नाग की पूजा करो पर आस्तीन के सांपों से सचेत रहो। ये बड़ी बात दिग्विजय सिंह कहते हुए नजर आए। ज्यादा जानकारी के लिए सहयोगी भी हमारे साथ जुड़ेंगे, पर खास चर्चा के लिए नेहा बग्गा जी बी जे पी से जुड़ गई हमारे साथ। नेहा जी, बहुत स्वागत है आपका। हमेशा सुर्खियों में रहते हैं दिग्विजय सिंह जब भी बोलते हैं। अब तंज किस पर कस रहे हैं ये तो वही जाने, पर वो कह रहे हैं कि नाग की पूजा करो पर आस्तीन के सांपों से सचेत रहो। किस तरह देखते हैं?
देखिए, कांग्रेस दलों में और गुटे गुटों में बटा हुआ दल है और जिस तरीके से जूतम पैजार की स्थिति बनी रहती है, दिग्विजय सिंह जी ने तो मानिए कि कसम खा रखी है जब तक कांग्रेस समाप्त नहीं होगी तब तक इसी प्रकार से लगे रहेंगे।
हम्म
अपने ही नेताओं को, अपने ही पार्टी के कार्यकर्ताओं को आस्तीन का सांप कहना निश्चित तौर पर ये कांग्रेस की समाप्ति की ओर इशारा करता है। और दिग्विजय सिंह जी के तो क्या कहने, क्योंकि हम जानते हैं कि चाहे वो हिंदू टेररिज्म की बात हो, चाहे सेफरन टेररिज्म की बात हो, चाहे तीन सौ सत्तर बहाली की बात हो, या कांग्रेस के संगठन में फूट डालने की बात हो, देश से लेकर संगठन तक दिग्विजय सिंह जी का यही रुख रहा है।
हम्म
और मुझे लगता है उसी में एक कदम आगे बढ़ाया है। कांग्रेस पार्टी को इस ओर ध्यान देना चाहिए। उनका आंतरिक मसला है, उनके नेता, उनके ही पार्टी के कार्यकर्ताओं को, नेता प्रतिपक्ष को, प्रदेश अध्यक्ष को, जीतू पटवारी जी को आस्तीन का सांप कह रहे हैं।
जी जी, आप लगातार बने रहिएगा नेहा जी। मिथुन अहिरवार जी जुड़ गए हैं कांग्रेस से। मिथुन जी, कई बार भारी पड़ जाते हैं ऐसे भारी भारी शब्द कहना, और कहीं ना कहीं जिस तरह से हम देख रहे हैं कांग्रेस खाली होती जा रही है, खोखली होती जा रही है, तो इसकी वजह शायद ये भी है। दिग्विजय सिंह अब कह रहे हैं कि सांपों को दूध चढ़ाइए, जल चढ़ाइए, पर आस्तीन के सांपों से सचेत रहिए, अपनी ही पार्टी के कुछ नेताओं को घेर रही है, माने हम।
देखिए, उन्होंने कोई राजनीतिक बयान तो दिया नहीं है अपने जीवन में। हमें आस्तीन के सांपों से, जो कि गद्दार लोग होते हैं, उनसे सावधान रहना ही चाहिए।
हम्म हम्म
और भारतीय जनता पार्टी को तो जानती है कौन लोग गद्दार हैं, कौन से लोग गद्दारी करके उनके पार्टी में आए हैं।
हम्म
जहां तक नेहा जी की बात है, इनके प्रदेश प्रभारी रहते हुए इनके नेता पी मुरलीधर राव बोल करके गए हैं कि भाजपा के नेता नालायक हैं, तो भाजपा के नेताओं को अपनी नालायकी पर ध्यान देना चाहिए। हाँ, ये जरूर है कि जीवन में आस्तीन के सांपों को कभी पालना नहीं चाहिए। भाजपा इस पक्ष में हो यदि कि आस्तीन के सांपों को पालना चाहिए तो भाजपा बता दे।
हाँ वो ठीक है, पर कई बार ऐसे बयान दिग्विजय ऐसे ही नहीं देते हैं, कुछ सोच समझ के ही देते हैं और कई बार अपनी पार्टी के ही कुछ करीबी लोगों को ऐसा मैसेज भी देते हैं और इस वजह से हम देखते हैं कि कई सारे नेता छोड़ के भी चले जाते हैं, अपमान का भी आरोप लगाते हैं।
देखिए, यदि आप यदि आप पार्टी छोड़ने वाले नेताओं को आस्तीन का सांप बता रही हैं, तो मुझे लगता है भाजपा के कई सारे नेताओं के साथ आप अन्याय कर रही हैं ना।
हम्म हम्म
बानिया जी से पूछ लीजिए, क्या पार्टी छोड़ने वाले नेताओं को ये आस्तीन का सांप मानती हैं? इनके पार्टी में सुरेश पचौरी जी आए, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी आए, कई सारे विधायक आए, क्या वो उस श्रेणी में? हम तो नहीं मानते, आप मानते हो तो ये आपकी सोच है।
ठीक ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का ही हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
और चलिए अब आगे बढ़ेंगे, जबलपुर का जिक्र करेंगे। गौर नदी के कटिया घाट में नहाने गई महिला पानी के तेज बहाव में बह गई। बताया जा रहा है कि नहाने के दौरान महिला का पैर फिसल गया और वो तेज बहाव में बह गई। सूचना के बाद एस डी आर एफ और होमगार्ड सैनिक महिला की तलाश में अब भी जुटे हुए हैं। तेज बारिश और लगातार हर कहीं जलभराव की स्थिति, नदी नालियां उफान पर हैं, आप लगातार देख रहे हैं। और इसी बीच कई हादसों की तस्वीर भी सामने आती रहती है। इसी बीच पानी के तेज बहाव में महिला बह गई और अब तक टीम जो है तलाश में जुटी हुई है। पन्ना में ट्रिपल मर्डर हुआ है और इससे सनसनी फैल गई है। सिमरिया थाना के करना में तीन लोगों की हत्या हो गई। जानकारी मिलते ही मौके पर पुलिस भी पहुंची। पूरा गांव पुलिस छावनी में तब्दील हो चुका है। हत्या के कारण का फिलहाल पता नहीं चल सका है। जांच पड़ताल पूरे ही मामले में जारी है। शाजापुर का जिक्र करेंगे। जर्जर मकानों पर प्रशासन का एक्शन देखने को मिला है। शहर के तीन जर्जर भवनों को जमींदोज कर दिया गया। दो मकान, एक स्कूल को गिरा दिया गया। सागर में हुई घटना के बाद सी एम के निर्देश पर यह कार्रवाई हुई है। एस डी एम नगरपालिका समेत अधिकारी मौजूद रहे। एक दर्जन जर्जर भवन को चौबीस घंटे में खाली कर गिराने के निर्देश दिए गए हैं। बता दें कल दोबारा जर्जर भवन को गिराने की कार्रवाई होगी। तो जर्जर भवनों को जमींदोज करने का काम लगातार किया जा रहा है कि कोई अनहोनी ना हो, कोई हादसा ना हो, और चिन्हित भी लगातार सरकार कर रही है, प्रशासन इसमें जुटा हुआ है। इसी बीच यहाँ पर जर्जर मकानों पर बुलडोजर चला और इस तरह की कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी।
सागर हादसे के बाद रायसेन में जिला प्रशासन अलर्ट मोड पर दिखा है। जर्जर भवन की आधिकारिक अधिकारी जांच कर रहे हैं। हालांकि रायसेन कलेक्ट्रेट बिल्डिंग की हालत भी जर्जर है। कलेक्ट्रेट का न्यूज अठारह सहयोगी ने जायजा भी लिया। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने रानी दुर्गावती महिला सरपंच सम्मेलन में शिरकत की। न्यूज अठारह से खास बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि बहनों का आशीर्वाद मिल रहा है, सरकार महिलाओं के सशक्तिकरण की दिशा में काम कर रही है। सी एम आवास पर सम्मेलन का आयोजन किया गया था।
ये एक ऐसा पल जहां आज हम महिला सरपंच सम्मेलन रक्षाबंधन का कार्यक्रम यहां पर मना।
हमारे साथ मौजूद उनसे बात करेंगे। सर, रक्षाबंधन का त्योहार आज महिलाओं के साथ मनाया,
वाह, खूब आनंद के साथ मनाए बहनों का। देखो ये त्योहार यद्यपि उन्नीस तारीख को रक्षाबंधन है, लेकिन बहनें पूरे सावन में राखी बांधती, इसका आनंद अलग।
बहुत सारा आशीर्वाद भी मिला है बहनों का।
अरे बिल्कुल, बहनों का प्रेम, स्नेह, आशीर्वाद से हमारी सरकार चल रही है और नारी सशक्तिकरण की दिशा में सरकार भी लगातार काम कर रही है।
सर, आशीर्वाद भी बहनों का मिला। सर, कल एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं महिलाओं को।
निश्चित रूप से कल पच्चीस हजार से ज्यादा स्थानों पर एक साथ राखी का कार्यक्रम रहेगा।
डॉक्टर मोहन यादव हैं जो कह रहे हैं कि लाडली बहनों का प्यार जो है वो लगातार उनको मिल रहा है और आने वाले समय में भी यानी कल जो है वो एक बड़ी सौगात वो देने वाले हैं। कैमरा अजय तंवर के साथ शैलेंद्र सिंह, न्यूज़ एटीन भोपाल।
भोपाल का जिक्र करते हैं, संघ कार्यालय की सुरक्षा हटाई गई है। ई टू में है संघ का संविदा कार्यालय। बता दें क्षेत्रीय पदाधिकारी भी रुकते हैं। पंद्रह साल से मिली हुई थी सुरक्षा, एम पी एस ए एफ की ओर से ये सुरक्षा मिली हुई थी। कार्यालय के सामने अस्थायी टेंट लगा था। समीक्षा के आधार पर हटाई गई है सुरक्षा। बता दें संघ की सहमति से सुरक्षा हटा दी गई है।
राजधानी भोपाल में स्थित राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रांतीय दफ्तर से अब सुरक्षा व्यवस्था हटा दी गई। इस वक्त मैं आपको तस्वीरों में दिखा रहा हूँ, ये सुविधा है। यहाँ ये यहाँ पर जो प्रदेश के पदाधिकारी हों या राष्ट्रीय पदाधिकारी हों, जब भी वह प्रवास पर आते हैं तो यहाँ पर रहते हैं और पंद्रह साल से लगातार यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था तैनात रहती थी। पांच एस एफ के गार्ड जो है वो यहाँ पर तैनात रहते थे और अब ये सुरक्षा व्यवस्था हटा ली। ये वो जगह है जहाँ पर अस्थायी एक चौकी बनाई गई थी, टेंट लगाया गया था, जिसमें चौबीसों घंटे जो है वो पुलिसकर्मी यहाँ पर तैनात रहते थे। अब ये जो सुरक्षा व्यवस्था हटा ली गई। हालांकि पुलिस के अधिकारियों का ये कहना है कि रिव्यू किया गया था और उसके आधार पर इस, इस सुरक्षा व्यवस्था को हटाया गया है। माना ये भी जा रहा है कि संघ के पदाधिकारियों से भी बात हुई थी, उसके बाद उन लोगों के द्वारा इस बात की सहमति दी गई थी कि सुरक्षा व्यवस्था संविदा से हटा ली जाए, उसके बाद इस सुरक्षा व्यवस्था हटा ली गई है। लेकिन सवाल यही हो रहा है कि पंद्रह साल से लगातार जब यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था प्रदान की जा रही थी तो आखिर ऐसी कौन सा रिव्यू हुआ जिसके चलते इस सुरक्षा व्यवस्था को हटाना पड़ा है। कैमरामैन अजय तंवर के साथ शैलेंद्र सिंह, न्यूज़ एटीन भोपाल।
Bhopal में आर एस एस के प्रांतीय कार्यालय संविदा भवन से सुरक्षा हटाए जाने के बाद इस मामले में अब सियासत शुरू हो चुकी है। कांग्रेस का आरोप है कि अब बी जे पी और संघ के बीच में रिश्ते तल्ख होते जा रहे हैं और इस बात को लेकर सुरक्षा हटा दी गई है। तो वहीं बी जे पी ने कहा है कि सुरक्षा की लगातार समीक्षा की जाती है। पिछले दिनों थ्रेट आया था तो सुरक्षा बढ़ाई गई थी। आपको बता दें कि संघ के दफ्तर और संघ के पदाधिकारी की पदाधिकारी को लगातार धमकी मिलने पर संविदा भवन में सुरक्षा दी गई थी। बाकायदा सुरक्षा के लिए पुलिसकर्मी हथियारों के साथ तैनात किए गए थे और दूर से नजर रखने के लिए वॉच टॉवर भी बनाया गया था।
जनता पार्टी किस नीति और नियत से काम करती। जब कांग्रेस की सरकार पंद्रह महीने की थी, जब समीक्षा करके कुछ सुरक्षा हटाई थी तो बवाल मचाने का काम कर दिया था। आज भारतीय जनता पार्टी खुद इनके ऊपर से सुरक्षा हटाने का काम कर रही है। तो क्या माना जाए कि लगातार जो इनके बीच पे तल्ख होते रिश्ते जा रहे हैं, क्योंकि जो लूट के माल की किस तरीके से बंदर बाट में जो दिक्कतें आ रही है, उस माल को कहीं ना कहीं ठिकाने लगाने के लिए जो अलग अलग तरीके से कैसे इस लड़ाई को सतह पे आ गई और जो कहीं ना कहीं बिकाऊ लाल गए हैं, जो अलग अलग तरीके के लोग लूटने में लगे हुए हैं, तो लूट के माल की जो बंदर बाट है, मुझे लगता है उसका नतीजा दिख रहा है।
मुझे लगता है समीक्षा करते हैं लगातार कि कहाँ कैसा, जैसे थ्रेट आई थी तो एकदम सुरक्षा बढ़ा दी गई, कांग्रेस समय में उसको हटाया था, वापस वो फिर से व्यवस्था कायम हुई। अब मुझे लगता है कि थोड़ा सा बातचीत करनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने भी आज समाचार पत्रों में पढ़ा कि वहां से जो व्यवस्था चौकी हटाई है और उसकी वो समीक्षा करने के बाद अपना तय करेंगे कि आवश्यकता होगी तो रखेंगे।
खंडवा में नर्मदा नदी में दो नाव डूब गई। ओंकारेश्वर घाट के पास यह हादसा हुआ। नाविकों ने तैरकर अपनी जान बचाई। नर्मदा में उफान के चलते यह हादसा होना बताया जा रहा है। नर्मदा उफान पर है और इसी बीच ये हादसे की तस्वीर आप देख रहे हैं। दो नाव डूब गई और नाविक जो हैं इसमें डूब गए और उन्होंने तैरकर अपनी जान बचाई। बड़वानी में उफान पर नर्मदा नदी है। राजघाट का पुराना पुल जलमग्न हो चुका है। मंदिर और दुकानों तक पानी पहुंच चुका है। कलेक्टर ने अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए हैं। नर्मदा कछार में जारी किया गया है अलर्ट। खतरे के निशान से पांच मीटर ऊपर नर्मदा बह रही है।
प्रदेश में हो रही लगातार बारिश का असर अब जो है राजघाट में भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं राजघाट में और देख सकते हैं सड़क जो है पानी से लबालब भर जा चुकी है और जो वहाँ राजघाट के रहने वाले हैं वो भी अब धीरे धीरे अपना सामान लेकर के और राजघाट छोड़ करके वापस बड़वानी की तरफ आ रहे हैं। कहाँ रहते हो?
यही राजघाट के रहने वाले हैं, पर पुनर्वास चले गए।
पुनर्वास चले गए हो। तो अभी यहाँ से ये क्या सामान लेकर के आ रहे हो?
ये दुकान का सामान लेके आ रहे हैं, अचानक पानी बढ़ गया तो इस कारण आप सब खाली करके ला रहे हो उधर से सामान।
किस चीज़ की दुकान लगाते हो वहाँ पर?
नारियल प्रसादी की।
नारियल प्रसादी की। और वहाँ पर कितने लोग होंगे अभी गांव में मौजूद?
अभी तो फिलहाल कोई नहीं है, सब आ चुके हैं।
वक्त हम जहाँ खड़े हैं आ, ये सड़क है जो कि राजघाट और बड़वानी को जोड़ती है, उसी सड़क मार्ग पर हम खड़े हैं। और अब यहाँ पर जो है जो भी सफ़र तय करना है इस सड़क पर करना है, लेकिन नाव के माध्यम से, किसी वाहन के माध्यम से नहीं।
बुरहानपुर में कुएं में चोर गिर गया। मोटर पंप की केबल चोरी करने गया था यह चोर। पैर फिसलने की वजह से गहरे कुएं में गिरा। पूरी रात कुएं में जिंदगी की जंग लड़ता रहा। एस डी आर एफ ने घायल चोर को निकाल लिया। जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस मामले की जांच पड़ताल भी कर रही है। तो चोर चोरी करने के लिए पहुंचा था पर खुद ही जिंदगी की जंग लड़ता हुआ नजर आया। दरअसल पैर फिसल गया और कुएं में गिर गया। रात भर ये कुएं में फंसा रहा और अपने आप को बचाने का प्रयास करता रहा। और सुबह जब लोगों ने देखा तो टीम को सूचना दी। जब एस डी आर एफ की टीम पहुंची इसे बाहर निकाला गया। अब अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। साथ ही साथ मामले की जांच पड़ताल भी चल रही है।